हैं आज बात करना वाला हूं जो मारी यहामा की रे जैड आर जो स्कूर्डी आती है उसके रिय टैर के बारे में यानि की पीछे वाले टैर के बारे में तो चलिए वीडियो परते श्टार्ड और चैनल पर पहले बार रोगे चैनल को सस्क्राइब जरू को लेना और मैं आपको बताऊँगा क्या प्राइस है और कितने साल की गरंटी होती है और कितने एर कुलमेटर चलता है तो सभी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा और मैं आपको Toure Charger Machine से bịट करते भी दिखाऊंगा, जिए वमारी Yama की W-ZR जो स्कूटी आती है तो उसमें रियर टायर को Toure Charger Machine से bịट करते भी दिखाऊंगा यामा की रे जैडर स्कूटी आती है उसका रिया टैर होता है यानि की पीछे वाला टैर होता है और मैं आपको इसी टैर के बारे में इस पीडियो में बताऊँगा क्या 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 आपको फीचर मिलते हैं इसमें देखने के लिए और क्या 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 आपको बेन्फिट मिल देखिए गाइस यह जैपर के नाम से आता है यह टायर और जैपर जो टायर होता है इसकी जो गिसाई होती है बहुत ही कम होती है यानि कि सर्विस में बहुत ही अच्छा टैर होता है अगर इसकी साइज की बात करें तो मैं दिखा देता हूँ इसका जो साइज होता है तो यह 110 90 10 इसका size होता है जो कि हमारी yama की ray zr аю को आती है उसका tear का size होता है और यह 61 J reading का tear होता है guys J jy जो होती है हमारी high speed reading होती है यैनिकि इसकि जो speed reading री 158 SPID reading होती है और 61 जो होती हमारी loading capacity owती है यानिकि इसकी loading capacity है तूअट फिप्टी सेवन केजियस होती है और ये देखे गाईस ये टूबलेश टेर होता है और ये रोटेशन होता है यानि कि हमारा टेर इस तरीके से चलना चाहिए यानि कि फिट होना चाहिए एंड गाईस अगर इसकी मैन पैक्चिंग आप इस टेर को डलबлом सकते हो अगर आपके पास जो Yama की Ray ZR स्कूटी जो आती है उसके लिए बहुती बैश टेर है एंड गाइस अगर इसके किलोमेटर सर्विस की बात करें तो यह 25 से 30 यह आर किलोमेटर आपको सर्विस देगा अगर इसकी गरंटी की बात करें तो 6 साल की इसकी गरंटी होती है मेंट पैक्चिंट इफेट की जैसे की साइट से क्रेक हो जाता है यह बबल कर जाता है तो इसकी गरंटी में आता है यह टेर यानि कि कहीं से फूल जाए या चटक जाए तो 6 साल की इस टैर की गरंटी होती है एंड गईस अगर इसकी प्राइस की बात करें तो यह 1700 या 1800 की लगवा आपको मिल जागा किसी भी MRP के सोरूम से तो जब भी MRP का टायर खरीदें तो MRP के सोरूम से ही खरीदें स्टायलिस एप्रियंस एंड सुपिय गरिप एंड ट्रेक्षन यानिकि इसकी गरिप बहु भी अच्छी है इस टैर की और मैं आपको इसी टायर को टार्चेंजर मसीन से फिट करके भी दिखाऊँगा जो हमारी यामा की रे जैडार स्कूटी आती है तो उसमें इस टायर को टार्चेंजर मसीन से फिट करके भी दिखाऊँगा और टूबलेश टायर टार्चेंजर मसीन से ही फिट होना चाहिए क्योंकि जो हमारा रिम होता है उस पे स्क्रेच बैगरा भी नहीं आती है और फिटमेंड भी प्रोपर आ जाती है तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इस टायर को टार्चेंजर मसीन से फिट करके प्रोपर आपको जाएंगगर टूँग्चेंजर मसीन आपको एग विर सोचेंगर मसीन से जान चाहिए जाएंगर लाग टूबलेशंगर आपको एड़ोगर को पाना चाहिएंगर बाएंगर मसीन आपको कि लोले कि दोना बघए दोब दोना एक को दो कि लोगael कर round कि आपस्UM पजरणों mó kingdom करेम में जब हैं कि अज़ इसाफ सेफसे हैं कि अङ्यां याज़का दोता कि अख इसाफ्टा, जब शबादा हैं अज़का कि अचमें घर साफर हैं तो गाइस वीडियो कैसे लिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरू कर लेना और कमेंट वाक्स में भी आप बता सकते हो कि कौन से गारी के लिए कौन सा टैर बैस्ट है तो मैं आपको उस टैर की वीडियो बनाकर डाल दूँगा और कमेंट वाक्स में बता दूँगा कि कौन से गारी के लिए कौन सा टैर बैस्ट है तो चलिए आज की वीडियो बस इतना ही मिलते है नेस्ट वीडियो में तो वीडियो को जादा जादा सेर करें, लाइक करें और कमेंट करें, मिलते हैं नेच्ट वीडियो में, ठैंक्स पॉर बाचिंग इस वीडियो